अनंत चतुर्दशी के दिन इंदौर में कई सालों से झांकियों का कारवा देखने को मिलता है। इंदौर की झांकियों को देखने के लिए दूर दूर से लाखों लोग आते हैं। आज शाम छह बजे से सुबह चार बजे तक लोग झांकी देखने का आनंद लेते हैं। इस साल भी परंपरा अनुसार आज यानी 28 सितंबर के दिन लाखों लोग झांकियों का कारवा देखने के लिए इंदौर पहुँचेंगे। श्री राम दरबार, सीताहरण, भोले की बारात और छत्रपति शिवाजी का राज्याभिषेक तक की झांकियों को देखने का मौका लोगों को मिलेगा। ये झांकी मालवा मिल से लेकर हुकुमचंद मिल द्वारा बनाई जाती है।
इस साल एक और नई झांकी इसमें शामिल होने वाली है, जो गीता रामेश्वरम ट्रस्ट द्वारा बनाई गई है। अगर आप भी झिलमिलाती झांकियों को देखने आ रहे हैं तो आपको हम आज निकलने वाले चल समारोह की पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। साथ ही यातायात व्यवस्था के बारे में भी बता रहे हैं, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई समस्या ना हो और आप अपने परिवार वालों के साथ सही जगह पर पहुँच जाए और झांकियों का कारवा देख सके। झिलमिलाती झांकियाँ का कारवा आज शाम छह बजे से शुरू हो जाएगा। सबसे पहले खजराना गणेश की झांकी निकाली जाएगी। उसके बाद नगर निगम इंदौर विकास प्राधिकरण की झांकियों का काफिला आपको चल समारोह में देखने को मिलेगा। ये चल समारोह देखने के लिए लोग पहले से ही अपनी जगह रोक कर रखते हैं। आप भी शाम को झांकी देखने जाना चाहते हैं तो सही जगह पर जाकर बैठ जाए। आप घूम कर भी इसे देख सकते हैं, लेकिन लाखों की भीड़ में आपको परेशानी हो सकती है। इंदौर में झांकियों की शुरुआत सौ साल पहले हुकुमचंद मिल द्वारा शुरू की गई थी। आज भी ये परंपरा लगातार जारी है। कपड़ा मिलों के बंद होने के बाद भी हर साल जोरदार तरीके से झांकियाँ बनाकर निकाली जाती है। अनंत चतुर्दशी के दिन निकलने वाले चल समारोह में इसे शामिल किया जाता है। हुकुमचंद्र मिल समिति द्वारा वामन अवतार चंद्रयान 2023 और कृष्ण लीला को शानदार तरीके से प्रदर्शित किया गया। वहीं राजकुमार मिल की समिति द्वारा बच्चों के गीत लकड़ी की काठी आधारित झांकी और खाटू श्याम दर्शन और पूतना वध दिखाया गया है। मालवा मित्र टेक। मालवा मिल द्वारा छत्रपति शिवाजी और महाराणा प्रताप के अलावा श्री राम दरबार और कालिया मर्दन का प्रदर्शन किया गया है। तो स्वदेशी मिल ने सीता हरण के पूर्व रावण को भिक्षा मांगते हुए और जटायु को लड़ते हुए दिखाया। इसी की दूसरी झांकी में भोले बाबा की बारात भी देखने को मिलेगी। इसी तरह कल्याण मिल की झांकी में माता सीता द्वारा श्री राम की लंबी आयु के लिए मांग में सिंदूर भरने के बाद हनुमान जी राम जी के लिए पूरे शरीर पर सिंदूर मलते हैं और श्री राम उन्हें गले लगाते लेते हैं। इस झांकी में हनुमान जी की अठारह फीट की मूर्ति है। दूसरी झांकी श्री कृष्ण की रासलीला पर आधारित है। इस चल समारोह में प्रत्येक झांकी के पहले एक अखाड़ा भी रहेगा, जिसमें कलाकार विभिन्न तरह से शारीरिक कला और शस्त्र कला का प्रदर्शन होगा। सभी झांकियों और अखाड़ों का क्रम पिछले साल की तरह ही रहेगा।